आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमें बोल रखा है कि लेट जो वेक्टर ए है वो मेरा j cap minus k cap है, वेक्टर सी हमारा i cap minus j cap minus k cap है, देन द वेक्टर बी हमारा क्या होना चाहिए जो कि a cross b plus c vector is equal to zero को सेटिस्फाई कर रहा है and a dot b vector equal to three को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। तो इन दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है, एक वेक्टर बी है तो वेक्टर बी का वैल्यू क्या होगा ये हमसे पूछा गया है। देखो इस क्वेश्चन को करने के लिए अपन दो तरीका अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट तरीका, ये जो इक्वेशन है, ठीक है, एक इक्वेशन, ये दो इक्वेशन है, ये दो इक्वेशन से अपन यहाँ पे वैल्यू मान लेंगे, यानी कि वेक्टर बी को मैं x i plus y j plus z k मान के इसको सेटिस्फाई करा के यहाँ पे ए क्रॉस बी निकालूंगा पहले, उसमें सी वेक्टर ऐड करूंगा, उससे मेरा जो इक्वेशन आएगा, फिर ए डॉट बी निकालूंगा और थ्री के इक्वल करूंगा, उससे जो इक्वेशन आएगा उससे सॉल्व करके एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालूंगा, ठीक है। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका हमारा शॉर्टकट क्या है कि देखो इसको अगर मैं देखूँ, ये है a cross b plus c vector is equal to zero, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे कहीं ना कहीं a dot b equal to three का यूज करना है तो अपन क्या करेंगे, इसको ए से क्रॉस कर देंगे, ठीक है। तो अगर मैं इसको ए से क्रॉस कर दूं टोटल को, ठीक है, तो ये क्या मिलेगा, ए क्रॉस बी, ठीक है, ऐसा हो गया, और प्लस यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, a cross c is equal to zero मिल जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ मिल गया। तो अभी देखो ये जो हमारा बन गया, ये वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट बन गया। वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट को अपन सॉल्व कैसे करते हैं, सबसे पहले दूर वाले का डॉट करते हैं, तो ए डॉट बी करूंगा, उस समय सामने वाले को छोड़ूंगा, फिर माइनस सामने वाले का डॉट कर दूंगा, यानी कि ए डॉट ए, और उस समय दूर वाले को छोड़ दूंगा, ठीक है, ये बन जाएगा is equal to a cross c को उधर कर दो तो माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए क्रॉस सी बोलो, या तो इसी को मैं सी क्रॉस ए लिख सकता था, माइनस में अगर लिखना है तो, तो डायरेक्टली इसको मैं सी क्रॉस ए लिख दूंगा, ठीक है, C vector cross A vector आ गया, ओके। अब देखो ए डॉट बी का वैल्यू डायरेक्टली मैं यूज कर लूंगा, जो कि थ्री के इक्वल मालूम है हमें, ठीक है, तो ये हो जाएगा three vector A minus a dot A को अपन क्या बोलेंगे, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ए का स्क्वायर, और ये वेक्टर बी बन गया, और ये मेरे को सी क्रॉस ए मिल गया, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर वन मान लो। अब बेसिकली हमें वेक्टर बी निकालने के लिए हमें वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड चाहिए होगा और सी क्रॉस ए की वैल्यू चाहिए होगी, तो हमें सी क्रॉस ए सबसे पहले अपन निकालते हैं, ठीक है। तो सी क्रॉस ए, ओके, मैं निकालने वाला हूँ सी क्रॉस ए, ये हमारा क्या आ जाएगा, तो इसको अपन डिटर्मिनेंट से निकालेंगे, आई जे के, ओके। उस समय सी वेक्टर का जो आई जे के का कोफिशिएंट है वो वन माइनस वन और माइनस वन है, तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं वन माइनस वन और माइनस वन, और जो ए वेक्टर का आई जे के का कोफिशिएंट है, आई का कोफिशिएंट जीरो, जे का वन, के का माइनस वन, तो जीरो वन माइनस वन, ठीक है, जीरो वन माइनस वन। अब इस डिटर्मिनेंट को अपन सॉल्व करते हैं, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट रो के अबाउट इस डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड करता हूँ, तो आई कैप के अबाउट एक्सपेंड किया तो इसके रो इसके कॉलम को छोड़ूंगा, minus one into minus one that is one, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, one into minus one that is minus one, तो माइनस माइनस प्लस वन आ जाएगा। जे के अबाउट एक्सपेंड करो तो यहाँ से one into minus one that is minus one, zero into minus one that is zero, अब के के अबाउट एक्सपेंड करते हैं अपन तो इसके रो और इसके कॉलम को छोड़ूँगा। One into one that is one अब zero into minus one that is zero ठीक है? तो ये हमारा क्या आ गया? सी क्रॉस ए की जो वैल्यू आ रही, वो आ रही टू आई कैप ठीक है? और ये माइनस और माइनस प्लस जे कैप ठीक है? और ये हमारा क्या आ जाएगा? प्लस के कैप तो ये सी क्रॉस ए का वैल्यू आ गया। अब अपन निकालते हैं, देखो इक्वेशन वन में हमें मैग्नीट्यूड ऑफ़ ए का स्क्वायर चाहिए तो मैग्नीट्यूड अपॉन ए का निकालते हैं वेक्टर ए का। तो वेक्टर ए हमें देखो क्या मालूम है? Vector A J minus K है, ठीक है? तो यहाँ पे लिख देता हूँ जे माइनस के इसका मैग्नीट्यूड अपन निकालेंगे, ठीक है? तो मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं अपन? किसी भी वेक्टर का, मान लो एक वेक्टर एम है, इन जनरल अपन बात करें, ठीक है? तो एक वेक्टर एम है मेरा, वो है X I plus Y J plus Z K cap. तो इसका जो मैग्नीट्यूड अपन निकालते हैं, वो हमारा क्या होता है? स्क्वायर रूट ऑफ़ एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर। सिमिलरली यहाँ पे क्या हो जाएगा? वन का स्क्वायर वन माइनस वन का square that is one, that is square root of two. ये आ गया। इक्वेशन वन में अपन सारा वैल्यू पुट कर दे तो ये मेरा थ्री ए वेक्टर लिखा हुआ था, ठीक है? तो थ्री टाइम्स ए वेक्टर के जगह पे मैं लिख दूँगा जे माइनस के, ये लिख दिया, ठीक है? अब देखो उसके बाद है मेरा माइनस मैग्नीट्यूड ऑफ़ ए का स्क्वायर, तो मैग्नीट्यूड ऑफ़ ए मेरा रूट टू है, उसका स्क्वायर टू हो जाएगा, और यहाँ बी वेक्टर से मल्टीप्लाई था, और right hand side C cross A अपन लिख देते हैं, जो कि है मेरा टू आई प्लस जे और प्लस के। तो इससे हमें क्या मिल जाएगा, डायरेक्टली बी वेक्टर हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा एक शॉर्टकट था, इसको देखो ये हो जाएगा थ्री जे, मैं इसको सॉल्व करता हूँ यार ये थ्री के, ठीक है। इसको अपन लेफ्ट हैंड साइड ले आते हैं, तो minus two I minus J minus K divide by two कर दूँ तो ये हमारा क्या आ जाएगा, बी वेक्टर के इक्वल, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखते हैं, तो देखो ये हो जाएगा minus two I cap, three J minus J that is plus two J, ठीक है, और ये माइनस थ्री के और minus K that is minus four K divide by two is equal to vector B. तो यहाँ से वेक्टर बी हमें क्या मिल गया, वेक्टर बी मिल रहा मेरा माइनस आई, ठीक है, प्लस जे और माइनस टू के के कैप के इक्वल मिल रहा है, इसको टू से डिवाइड कर दिया, तो ये हमारा डायरेक्टली वेक्टर बी आ गया। This is our answer for this question. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।